हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं math, science, SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे ICSE Class 8। टॉपिक हमारा है Interpreting Topographical Maps part 2। चलिए बात करते हैं Settlement Patterns on Toposheet या Topographical Map। तो Topographical Map जो है उसको जब हम देखेंगे तो हमें उसको देखकर सेटलमेंट पैटर्न किस जगह का क्या है उसके बारे में भी पता चलता है। ठीक है, अभी सेटलमेंट है क्या? सेटलमेंट भाई ग्रुप ऑफ हाउसेज जो है वो है सेटलमेंट, जहाँ पर कई सारे घर जो है वो एक साथ बने होते हैं उसे हम कहते हैं सेटलमेंट, चाहे वो परमानेंट हो चाहे टेम्प्रेरी हो, चाहे वो विलेजेस में हो चाहे टाउन्स में हो, बट ग्रुप ऑफ हाउसेज जो है उसे हम कहते हैं सेटलमेंट। अब सेटलमेंट का साइज क्या होता है? क्या कोई स्टैंडर्ड साइज है? बिल्कुल नहीं। सेटलमेंट का साइज जो है वो वहाँ की पॉपुलेशन क्या है उस पर डिपेंड करता है। सेटलमेंट का साइज जो है वो डिपेंड करता है किसी जगह का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, बिल्डिंग्स कैसी है। जैसे बिल्डिंग्स में हमने बात कर ली कि हॉस्पिटल्स हो गए, स्कूल्स हो गए, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ हो गई, रेस्ट हाउसेज हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई। एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है भाई? एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा नहीं है, पुलिस व्यवस्था जो है वो अच्छी नहीं है, कभी भी किसी को भी मार दिया जा रहा है, चोरी हो रही है, स्नैचिंग हो रही है, ये सारी चीज़ें हो रही है, तो ऐसी जगह पर क्या सेटलमेंट ज़्यादा रहेगा? नहीं रहेगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सभी ये सारी कंडीशन जो है उस पर डिपेंड करता है सेटलमेंट का साइज। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं कि फैक्टर्स, कौन से फैक्टर्स हैं जो कि क्या करते हैं सेटलमेंट के टाइप एंड लोकेशन जो है। समय के साथ हम क्या देखते हैं, किसी जगह पर भाई कुछ लोग जो हैं वो रह रहे हैं, धीरे धीरे क्या है वहाँ पर लोग जो है वो बढ़ने लगते हैं। ठीक है, तो कुछ भाई इसका कोई किसी वजह से ऐसा होगा, उसकी वजह क्या है, कौन सा फैक्ट है, तो वही फैक्ट जो है वो हम अभी चल के देखते हैं कि क्या-क्या है। सबसे पहले बात करते हैं एरिया आर फ्लैट। अगर एरिया फ्लैट है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, क्योंकि वहाँ की लाइफ जो होगी वो ईजी होगी। ठीक है, एरिया अगर फ्लैट है, लैंड इज कल्टिवेबल, ठीक है, तो केवल फ्लैट है इससे भी नहीं काम चलेगा, बैरन है पूरी लैंड तो काम की नहीं। ठीक है, तो एरिया जो है वो फ्लैट हो और कल्टिवेबल हो, वहाँ पर पॉपुलेशन जो है वो ज़्यादा, या वहाँ पर सेटलमेंट जो है वो ज़्यादा रहता है। ठीक है, वाटर अवेलेबिलिटी, वाटर जो है बहुत ज़रूरी है, चाहे हम बात करें हाउस होल्ड वर्क्स हो गए, इंडस्ट्रीज़ हो गई, ठीक है, इन सभी जगहों पर वाटर जो है वो बहुत ज़रूरी। तो वाटर अवेलेबिलिटी जो जहाँ पर है वहाँ पर सेटलमेंट ज़्यादा होगा। देखिए, इसीलिए हमने हमेशा से देखा है कि जो हमारी सिविलाइजेशन जहाँ भी हुआ सब रिवर वैलीज जो थी उनके आसपास ही हुआ था। ठीक है, also thrive on a plateau. ठीक है, प्लेट्यू जो है यहाँ पर भी हम देखें तो यहाँ भी सेटलमेंट देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि जो प्लेट्यू होता है इसका जो टॉप होता है वो टेबल टॉप होता है, फ्लैट होता है। तो वो अगर फ्लैट है और कल्टिवेबल है तो वहाँ पर भी क्या है, ये फैक्टर्स काम, ये फैक्टर जो है वो काम आता है सेटलमेंट के लिए, ठीक है। क्लाइमेट सब भी है, क्लाइमेट क्या है, सूटेबल होना चाहिए। बहुत ज़्यादा ठंडा है, जैसे हम पोल्स की तरफ चले जाएँ है ना, तो बहुत ज़्यादा ठंडा है या बहुत ज़्यादा गर्म है, ऐसी जगह पर भी ज़्यादा लोग नहीं रह सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर सूटेबल क्लाइमेट होगा वहाँ पर लोग जो हैं वो ज़्यादा रहते हैं। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट जो है वो ईज़िली मिल जा रहा है, इंडस्ट्रीज़ वगैरह है, माइंस वगैरह है, तो ऐसी जगह पर सेटलमेंट जो है वो ज़्यादा है। जैसे माइंस वगैरह वहाँ पर जो काम कर रहे हैं, चाहे टेम्प्रेरी ही सही, आसपास जो है वो अपना सेटलमेंट कर लेते हैं कि वहाँ पर लोग जो हैं वो रहने लगते हैं धीरे धीरे, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे रोड्स हो गए, रेलवेज़ हो गए, रिवर्स हो गए, इन सब की भी कनेक्टिविटी जो है वो अच्छी हो, जिससे एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, जो भी चीज़ें हैं तो वहाँ पर वो ज़रूरतें जो हैं वो पूरी हो सकें। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो इफ़ेक्ट करते हैं किसको, सेटलमेंट को। तो जैसे अभी हमने कहा कि भाई माइंस वगैरह हैं तो वहाँ पर क्या है कि लोगों को काम जो है ज़्यादा मिल पाएगा, ठीक है। अब माइंस वगैरह हैं तो यानी रॉ मटेरियल मिल रहा निकल रहा है, ठीक है। तो ये जो रहेगा रोड, रिवर्स, रेलवे, ठीक है, ये सारी फैसिलिटीज़ रहेंगी तो भाई गुड्स जो है वो एक जगह से दूसरी जगह इजली जा सकेगा। तो ऐसी जगह भी क्या है, सेटलमेंट जो है वो होता है। अब सेटलमेंट की हम लोग बात कर रहे हैं तो देखिए सेटलमेंट जो है परमानेंट एंड टेम्प्रेरी दोनों तरीके का होता है। जो टेम्प्रेरी सेटलमेंट होता है वहाँ कुछ टाइम के लिए लोग जो है वो रहते हैं। जैसे हम बात करें कि जैसे कुछ जगहों पे लोग जो हैं कुछ टाइम के लिए टेंट्स वगैरह लगा लिया, हट जो है वो बना लिया और वो वहाँ पर रह रहे हैं, कुछ टाइम के बाद वो दूसरी जगह चले जाते हैं। तो ऐसे लोग कौन होते हैं, देखा जाए तो जो हंटर गैदरर होते हैं या शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं, ये सारे लोग होते हैं कि एक जगह कुछ टाइम तक उन्होंने बिताया। अब जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन वाले ही हैं कि कुछ टाइम एक जगह पर रह रहे हैं, उसके बाद वहाँ की जो लैंड है अब उनके काम की नहीं, तो अब दूसरी जगह पर चले जाते हैं, ठीक है। हंटर गैदरर हैं कि अपनी चीज़ें जो है वो बेच रहे हैं, फिर अगली जगह जा रहे हैं, इस तरीके से। तो ऐसे लोग जो हैं वो कुछ टाइम के लिए, टेम्प्रेरी कुछ टाइम के लिए अपना सेटलमेंट जो है वो वहाँ पर बनाते हैं, मतलब सेटलमेंट बनता है, ठीक है, हट वगैरह बना लेते हैं, टेंट लगा लेते हैं, उस तरीके से। इसके अलावा हम बात करें कि जो ये टेम्प्रेरी सेटलमेंट होता है ज़्यादा कहाँ पर होता है, ठीक है। तो देखा जाए जो अर्बन एरियाज़ होते हैं वहाँ पर जैसे कोई काम चल रहा है, ठीक है, कंस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्शन साइट है, तो उसके आसपास हम देखते हैं जैसे ब्रिज हो गया, ठीक है, ब्रिज वगैरह बन रहा है, तो वहाँ पर हमने देखा है ना कि वहाँ पर क्या करते हैं, जो काम कर रहे होते हैं वह छोटे-छोटे अपने टेंट्स वगैरह जो है लगा लेते हैं और वहाँ पर रहते हैं। काम पूरा हो गया तो वो फिर अब दूसरी जगह चले जाते हैं। ये क्या है, टेम्प्ररी।
टेम्पररी जो सेटलमेंट होता है वो कई बार होता है कि एक लंबे टाइम के बाद वो परमानेंट भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं परमानेंट सेटलमेंट। परमानेंट सेटलमेंट जो कि क्या है, स्थायी रूप से जहाँ के परमानेंट तरीके से लोग जो हैं वो रहते हैं, मतलब हमेशा के लिए घर जो है वो बन जाते हैं और वहाँ पर वो रहते हैं। समय के साथ वहाँ पर प्रोग्रेस होती रहती है, भाई जो घर सेटलमेंट है उसमें सुधार आता आने लगता है, उनका जो स्ट्रक्चर है उसमें सुधार आता है, रोड रेलवे ये सारी की कंडीशन जो होती है वो और ज़्यादा वहाँ पर सुधरने लगती है। चलिए बात करते हैं टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स, ठीक है। तो सेटलमेंट के टाइप्स के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो सेटलमेंट का टाइप जो है वो तीन तरह का होता है। फर्स्ट न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट, हम लोग इसकी बात यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट जो है वो कैसा होता है? न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट जहाँ पर क्या होता है, ग्रुप ऑफ हाउसेज जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, चाहे बिल्डिंग्स की बात करें चाहे हट्स की बात करें, वो बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। जैसे आप जब देखेंगे, ये मान लीजिए कोई रोड वगैरह है, ठीक है, तो आप जब टोपो शीट पे देखेंगे या Topographical Map जिस भी नाम से आप बोल दीजिए, तो वहाँ पर सेटलमेंट जो है, ठीक है, ये ऐसे बॉक्सेस जो रहते हैं रेड ना, वो क्या शो करते हैं, सेटलमेंट को शो करते हैं, है ना। तो वो क्या है, बहुत सारे आपको बने हुए दिखेंगे, एकदम पास पास घने बस-, बसे होंगे, ठीक है। तो वो ये शो कर रहा है कि भाई यहाँ पर लोग जो हैं, यहाँ पर सेटलमेंट जो है वो बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा सेटलमेंट है, ठीक है। तो कॉम्पैक्ट, कॉम्पैक्ट क्लस्टर या फिर कह सकते हैं बिल्कुल घने बसे हुए बिल्डिंग्स या हट्स ऐसी जगह पर होते हैं, ठीक है। कहाँ पर ये पाए जाते हैं? बेसिकली देखा जाए तो जो वैलीज होती हैं, प्लेन्स होते हैं, ऐसी जगह पर। क्यों? हमने देखा है सेटलमेंट कहाँ से शुरू हुआ, जो रिवर वैलीज थी उनके आसपास से ही तो सेटलमेंट शुरू हुआ, क्योंकि वहाँ पर क्या है, वाटर अवेलेबिलिटी अच्छी है, जिसकी वजह से क्या है, एग्रीकल्चर भी हो रहा है, ट्रेड भी हो रहा है, ये सारी चीज़ें। वही चीज़ यहाँ पर कि इस तरीके का जो कॉम्पैक्ट क्लस्टर जो है वो कहाँ पर पाया जाता है, टिपिकली प्लेन्स और वैलीज में। ये क्या इंडिकेट करता है? ये इंडिकेट करता है कि भाई इस जगह की लैंड जो है वो क्या है, फर्टाइल होगी, तभी लोग इतने ज़्यादा यहाँ पर रह रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे एग्रीकल्चर जो है वो कैसा होगा, वो भी अच्छा होगा, ठीक है। एग्रीकल्चर लैंड और, अ, जो लैंड होगी वो फर्टाइल होगी और एग्रीकल्चर यहाँ पर अच्छा पाया जाता होगा, इसी वजह से लोग जो हैं वो इतने ज़्यादा यहाँ पर रह रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, well neat and larger communities जो हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं। और यहाँ पर जाहिर सी बात है, हमको क्या दिख रहा है कि यहाँ पर सेटलमेंट जो है वो बहुत कॉम्पैक्ट क्लस्टर टाइप का है, ठीक है, बिल्कुल घना बसा हुआ है। इसका मतलब कि भाई यहाँ पर, अ, एग्रीकल्चरल कंडीशन जो है वो अच्छी होगी। इसके अलावा भी और चीज़ होगी, जब लोग यहाँ पर बहुत सारे रह रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर रेलवे की कंडीशन जो होगी वो अच्छी होगी, पोस्ट ऑफिस है, ठीक है, स्कूल्स है, हॉस्पिटल्स है, ये सारी चीज़ों की एडमिनिस्ट्रेशन है, ये सारी चीज़ों की भी कंडीशन अच्छी होगी, तभी लोग यहाँ पर रह रहे हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर लैंड है बट वहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा, अ, स्नैचिंग वगैरह हो रही, किसी को मारा पीटा जा रहा है, तो ऐसी जगह पर कहाँ लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो इंक्लूड एसेंशियल जो है वो यहाँ पर हैं।
ये शो करता है, ठीक है। इसको हम लोग किस नाम से, क्लस्टर्ड सेटलमेंट के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये बहुत घने बसे हुए होते हैं। चलिए बात करते हैं लीनियर सेटलमेंट। लाइन नाम से समझ में आ रहा है, जहां पर क्या होगा, लाइन से सेटलमेंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके का सेटलमेंट आपने कई जगह पर देखा होगा। अभी जब हम लोग बात करेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि आपने कहाँ पर देखा है, ठीक है। तो रोड के किनारे किनारे आपको सेटलमेंट जो है वो देखने को मिलेगा। ऐसा कहाँ पर होता है, ठीक है। कुछ मेन रोड्स होती हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि रोड के किनारे किनारे कुछ हाउसेज हो गए, ढाबाज हो गए, पेट्रोल पंप हो गए, गैरेजेस हो गए, ये बने हुए होते हैं, ठीक है। तो ये formed in a line, houses, shops, dhabas, petrol pump and garages develop linear, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो क्या है, लाइन में डेवलप होने लगती हैं। समय के साथ क्या है, धीरे धीरे इनका साइज जो है वो बढ़ने लगता है। क्यों, पहले कुछ शॉप्स लगी, धीरे धीरे क्या है कि लोगों ने देखा वहाँ पर डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है, वहाँ पर काफ़ी लोगों का आना जाना है और शॉप्स जो है वो बढ़ने लगती है। तो इस तरीके का जो सेटलमेंट होता है समय के साथ क्या है, इसका साइज़ जो है वो बढ़ने लगता है और ट्रेडिंग सेंटर का रूप ले लेता है, क्योंकि भाई यहाँ पर क्या है, धीरे धीरे शॉप्स जो है वो बढ़ रही हैं, तो यहाँ पर ट्रेडिंग सेंटर का ये रूप ले लेता है, या फिर कह सकते हैं व्यापारिक केंद्र का रूप ले लेता है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसे प्लेसेस जो होते हैं रेलवे ट्रैक के आसपास हैं, ठीक है, कि वो धीरे-धीरे वहाँ पर लोगों का आना जाना जो है वो बढ़ने लगता है, ठीक है, बहुत सारे शॉप, ज़रूरत की चीज़ें होती जा रही। तो ऐसी जगह पर क्या होता है कि अगर ज़रूरत होती है तो रेलवे स्टेशन भी बनवाया जाता है, ठीक है, नियर रेलवे ट्रैक, ठीक है, रेलवे, रेलवे के अगर आसपास है तो वहाँ पर रेलवे स्टेशन भी बनवा दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा कई बार होता है, आपने देखा है कि आप बहुत दूर का सफ़र कर रहे हैं, कुछ जगह जो है आपको कुछ नहीं मिल रहा है, फिर कुछ ऐसा आता है हाईवेज वगैरह हो गए ना, उसके उधर हम लोग देखेंगे, या फिर और भी कुछ जगह कि वहाँ पर लाइन से बहुत सारे ढाबाज हो गए, टायर बनाने वाले हो गए, टायर वगैरह चेंज करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा पेट्रोल पंप हो गए कि लोग जो हैं वो ऐसी जगहों पर पहुँचते हैं, सोचते हैं भाई अब वो वाली जगह आ रही है, वहाँ पर चल के थोड़ा रेस्ट करेंगे, वहाँ खाना खाएंगे, ठीक है। तो एक तरीके से ये क्या होते हैं कि जो ट्रैवलर्स होते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट स्टॉप बन जाते हैं कि लोग वहाँ से गुजर रहे हैं, फिर सोचते हैं थोड़ा यहाँ पर हम लोग रेस्ट ले लेते हैं, पेट्रोल जो है वो वहाँ पे भरवा लेंगे, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। अगर रिवर एंड कोस्ट के आसपास है, इस तरीके का सेटलमेंट जो होता है रिवर और कोस्ट के आसपास होता है, वहाँ पर क्या किया जाता है, पैसेंजर्स एंड जो गुड्स होते हैं उनकी लोडिंग और अपलोडिंग की जाती है। चलिए बात करते हैं स्कैटर्ड सेटलमेंट। स्कैटर्ड सेटलमेंट जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, स्कैटर्ड यानी कि बिखरा हुआ होगा, ठीक है। कहीं पर सेटलमेंट जो है वो हम देखते हैं कुछ ऐसे है, मान लीजिए यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। अभी हमने क्या देखा था, कॉम्पैक्ट जो कि बहुत घना हुआ बसा था, लीनियर जो कि लाइन से था, ये क्या है स्कैटर्ड, नाम के ही अकॉर्डिंग बहुत दूर दूर यहाँ पर घर बने हुए।
है ना। तो ऐसा जो सेटलमेंट है वो क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि भाई पॉपुलेशन जो है वो यहाँ पर कम होगी, इसीलिए इस तरह है, कम पॉपुलेशन को शो कर रहा है। पॉपुलेशन कम क्यों है? क्योंकि पॉपुलेशन को सपोर्ट करने वाली चीज़ें जो हैं, फैक्टर्स जो हैं वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं होंगे, इसी वजह से यहाँ का सेटलमेंट जो है वो स्कैटर्ड है, ठीक है। Also known as dispersed settlement, इसको हम लोग डिस्प्रेस्ड सेटलमेंट के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर घर हैं या हाउसेज हैं वो दूर दूर पर होते हैं, ठीक है। ये शो कर रहे हैं कि भाई यहाँ पे पॉपुलेशन कम है, इसका मतलब कि यहाँ पर एग्रीकल्चर फैसिलिटी जो है वो शायद अच्छी नहीं होगी, लैंड अच्छी नहीं होगी, ठीक है। ये सारी चीज़ों को ये शो कर रहा है। पॉपुलेशन को सपोर्ट करने वाली जो चीज़ें हैं, रोड्स वगैरह, वो नहीं होंगी यहाँ पर अवेलेबल अच्छी, इस अवेलेबल नहीं होंगी ज़्यादा, इसीलिए लोग जो हैं वो इस तरह से रह रहे हैं। हाँ, ये सेटलमेंट एक चीज़ और शो करता है कि ऐसे लोग जो होते हैं, ऐसा सेटलमेंट जहाँ पर होता है तो ऐसी, ऐसे लोगों के पास ज़्यादातर क्या है, एनिमल्स होते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ग्रेजिंग के लिए अच्छा खासा एरिया मिल जाता है, ठीक है। लैक ऑफ प्रॉपर रोड्स, ठीक है, तो ये, ये भी शो कर रहा है भाई प्रॉपर रोड्स वगैरह नहीं होंगी, हो सकता है इसलिए यहाँ पर क्या है कि डेवलपमेंट नहीं हुआ होगा तो पॉपुलेशन कम है, इस वजह से सेटलमेंट जो है वो स्कैटर्ड है। चलिए बात करते हैं ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। जो हमारी टोपोशीट होती है उससे हमें इसके बारे में भी पता चलता है भाई कि इस एरिया का ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन जो है वो कैसा है, जिनको कि different different sign symbols colour इनसे यूज़ किया, शो किया जाता है। जैसे हम बात करें रेलवे, रेलवे के लिए क्या होता है, रेलवे के लिए ब्लैक कलर का इस तरीके से ट्रैक जो है वो बना रहता है, जो कि हमें ये शो करता है कि इस जगह पर क्या है, रेलवे ट्रैक गया हुआ है, ठीक है। इस तरीके से इसे फिल इसको कर लीजिएगा, ठीक। तो इस ये शो करता है। अब हम बात कर रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट के मोड्स की बात करें, बहुत टाइप के होते हैं, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं various modes of transport. Metal road, metal road की अगर हम लोग बात करें किसको कहते हैं, जो पक्की सड़क होती है उसको हम कहते हैं मेटल रोड, ठीक है। जो किससे, जो चारकोल वाली रोड होती है, है ना, तो वो कैसी होती है, इस तरीके से उसको शो किया गया होता है। ये हमें बस शो करता है कि यहाँ पर क्या है, पक्की सड़क है। इसके अलावा अनमेटल रोड, ठीक है, इस तरीके से ऐसे ऐसे शो रहता है, वो शो कर रहा है कि भाई अनमेटल रोड है, ठीक है। कार ट्रैक हो गया एंड पैक ट्रैक हो गया, तो ये भी क्या है आपका, ऐसे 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 करके इस तरीके से ये भी शो रहता है। फुटपाथ की बात करें हम लोग तो फुटपाथ जो है वो कुछ ऐसा शो होता है, है ना। तो ये चीज़ें क्या है, ये साइन एंड सिंबल जो है वो हमको बताते हैं कि कहाँ पर क्या है। तो Toposheet में किसी लोकेशन को देख के हम ये जान सकते हैं ना कि भाई यहाँ पर रोड जो है अगर पक्की है तो ये क्या है, ये कुछ अर्बन एरिया या डेवलप्ड एरिया होगा। कच्ची रोड है यानी कि क्या है कि यहाँ ये थोड़ा विलेजेस, विलेज वाला एरिया होगा। ये सारी चीज़ें जो है वो शो होती हैं। अगर मान लीजिए कहीं पर क्या है car track and pack track है तो ये समझ में आ रहा है कि भाई जो विलेजेस हैं उनको जोड़ने का ये काम कर रहा है। फुटपाथ है तो वो ये समझ में आता है कि एरियाज है कि उबड़ खाबड़ सा एरिया है, जिसकी वजह से क्या है यहाँ पर गाड़ियाँ जो है वो आसानी से नहीं जा सकेंगी। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो एनिमल्स हैं उनके आने जाने की जगह है ज़्यादा, ठीक है। तो ये फुटपाथ को शो करता है। अब क्या होता है, जब भी कोई रोड बनाई जाती है, ठीक है, जब भी कोई रोड बनाई जाती है या रेलवेज जो है वो बनाया जाता है तो बिल्कुल ध्यान में रखा जाता है कि भाई उस एरिया का जो भी एरिया में है उस एरिया का रिलीफ कैसा है, ड्रेनेज सिस्टम जो है, ड्रेनेज पैटर्न जो है वो कैसा है। अगर कहीं पर बहुत सारे ब्रिजेज हैं तो वो ये शो कर रहे हैं ना कि यहाँ आसपास बहुत सारी स्ट्रीम होगी, ठीक है। कोई बहुत ढाल वाला एरिया है, ठीक है, वहाँ पर क्या है, वहाँ रेलवे ट्रैक जो है वो नहीं बनाया जा सकेगा। क्यों नहीं बनाया जा सकेगा कि भाई रेलवे ट्रैक जो है वो क्या है, वो ढाल की ओर नहीं रहे, क्योंकि रेलवे क्या होती है, जो ट्रेन होती है हमारी बहुत ज़्यादा भारी होती है, उससे कितने सारे गुड्स जो हैं इधर से उधर जाते हैं, पैसेंजर्स जाते हैं, ठीक है, तो वो ऐसी जगह पर नहीं बनाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं एम्बैंकमेंट्स। तो ये क्या है, जो ग्राउंड लेवल होता है उससे ये थोड़ा ऊंचाई पर बनाए जाते हैं। ये किस लिए होते हैं, ये इसलिए होते हैं कि भाई जो फ्लड वगैरह आते हैं उनसे बचा जा सके, उनसे बचाव के लिए इनको बनाया जाता है। कॉजवेज की बात करें तो स्मॉल स्ट्रीम और मेटल रोड या मेटल रोड जो होती है वो है कॉजवेज। इंडिया में तीन तरह के रेलवे गेज पाए जाते हैं, first broad gauge, second metre gauge and third है narrow gauge. Broad gauge India में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है ब्रॉड गेज का, जहाँ पर अगर हम लोग रेलवे ट्रैक की बात करें सिंगल भी हो सकते हैं, डबल भी हो सकते हैं। यहाँ पर जो ट्रेन्स होती हैं इनकी आवाजाही हमेशा बनी रहती है, ठीक है। बात करते हैं मीटर गेज। मीटर गेज पहले के टाइम में बनाए जाते थे क्योंकि इसकी लागत जो है वो कम आती है, लेकिन आज के टाइम में इसका उतना यूज़ नहीं है, तो धीरे धीरे मीटर गेज जो है वो बंद किए जा रहे हैं। इनको क्या किया जा रहा है, इनको कन्वर्ट कर दिया जा रहा है ब्रॉड गेज में, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इसका यूज़ किया जा सके। फिर आता है नैरो गेज। कहाँ पर होता है, जहाँ पर हिल स्टेशंस होते हैं वहाँ पर होता है नैरो गेज, ठीक है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं दार्जिलिंग हो गया, शिमला हो गया, ठीक है, वेस्ट बंगाल हो गया ये। अब अगर आपके सामने Toposheet है उसमें इस तरीके का साइन जो है वो बन रखा है, ठीक है, ऐसा साइन बना हुआ है, तो उसको देख के आप ये जान जाएंगे कि भाई ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है ब्रॉड गेज को, ठीक है, यही उसकी जगह पे इस तरह से बना हुआ है, ठीक है। तो ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि मीटर गेज यहाँ का जो एरिया है वहाँ की जो रेलवे ट्रैक है वो मीटर गेज टाइप की। देखिए किसी प्लेस पर अगर मान लीजिए हमारे हाथ में कोई मैप है, Toposheet है, तो उसमें किसी प्लेस पर हमें अच्छा खासा नेटवर्क जो है वो दिख रहा है रेलवे का एंड कम्युनिकेशन का, ठीक है, रेलवे ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन का, या कह सकते हैं रेलवे एंड रोड्स वगैरह का। तो वो क्या शो कर रहा है, वो शो कर रहा है भाई उस प्लेस की इंपॉर्टेंस की। इसी वजह से वहाँ पर इतना अच्छा नेटवर्क है क्योंकि भाई उस प्लेस की कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस होगी। अगर यही कनेक्टेड हो किसी विलेजेस से या फिर टाउन से तो, तो भाई उसकी इंपॉर्टेंस को ये शो कर रहा है कि भाई कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस होगी तभी वहाँ पर इतना अच्छा नेटवर्क जो है वो रेलवे का या रोड का है, ठीक है। ये, ये भी इंडिकेट करता है कि यहाँ पर कई सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी हैं या फिर यहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें हैं। जैसे हम बात कर सकते हैं कि हो सकता है किसी जगह पर कोई पिकनिक वो टूरिस्ट प्लेस है, ठीक है, इस वजह से कनेक्टिविटी है।
या फिर वहाँ पर कोई इंडस्ट्री है या फिर कोई फैक्ट्री है, तो इसको भी वो शो कर रहा है कि भाई लोगों का आना जाना, रॉ मटेरियल का आना जाना, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। फिर रेडी मटेरियल जो है उनका आना जाना, तो इस वजह से वहाँ का नेटवर्क जो है वो अच्छा है, इसको ये शो करता है, ठीक है। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है इसको भी शो करता है। प्रेजेंस ऑफ डेंसिटी, प्रेजेंस किसकी, प्रेजेंस ऑफ डेंसिटी किसकी, रोड्स एंड रेलवेज की, ठीक है। तो वो ये चीज़ें शो करती हैं। अब इसके बाद आते हैं किस पे, ए आपका एयरपोर्ट। एयरपोर्ट जो है ये भी एक अच्छा खासा मीडियम है किसका, ट्रैवल एंड कम्युनिकेशन का, ठीक है। अब कहीं पर मान लीजिए किसी मैप में आपके सामने शो हो रहा है ये साइन, अब हम बात करें अगर एयर एयरप्लेन्स वगैरह की, ठीक है, तो ये कहाँ पर होते हैं, ये ज़्यादातर कहाँ पर आपको मिलेंगे, ये बड़े शहरों में ही मिलेंगे, बट फिर भी ये उसकी क्या है, इंपॉर्टेंस को शो करता है। तो अगर ये इस तरीके का साइन है तो हमें ये पता चलता है भाई यहाँ पर कोई एयरपोर्ट है। चलिए बात करते हैं how to read and interpret a topographical map map. एक Topographical Map जो है उसको हम किस तरीके से पढ़ें या उसे हम किस तरीके से एक्सप्लेन करें। देखिए हम लोग स्टार्टिंग से यहाँ पर देखते आ रहे हैं कि Topographical Map क्या है। यहाँ पर ह्यूमन ह्यूमन मेड फीचर और उसके साथ ही साथ नेचुरल फीचर दोनों ही शो होते हैं, ठीक है। ह्यूमन मेड यानी कि जैसे हो गई रोड्स हो गई, ब्रिज हो गए, रेलवे ट्रैक हो गए, ये सारी चीज़ें। नेचुरल जो कि जैसे कि माउंटेन हो गए, प्लेट्यू हो गए, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर शो है। अब एक Topographical Map जो है उसको रीड करने के लिए सबसे पहले हमें क्या देखना होता है, उसके टॉप पर लिखा हुआ शीट नंबर देखना होता है, ठीक है। तो शीट नंबर जैसा कि यहाँ पर लिखा है part of sheet number 45 D oblique seven, ठीक है। तो 45 डी ऑब्लिक सेवन जो इसका शीट नंबर है ये क्या बता रहा है, ये किसी पर्टिकुलर किसी ज्योग्राफिकल एरिया को ये शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये ये जो शीट नंबर है ये किसके लिए है, ये राजस्थान एंड गुजरात की कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं उनके बारे में है, ठीक है। उसका ये टोपोग्राफिकल शीट है, यानी कि उसके बारे में, उस एरिया के बारे में एक डिटेल, मतलब डिटेल में हमें इंफॉर्मेशन है यहाँ पर, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं each sheet has number printed on it. जो भी टोपोग्राफिकल शीट होती है उस पर ये नंबर जो है वो शीट नंबर जो है वो उस पर प्रिंट होता है, ठीक है, जो कि हमें बताता है भाई ये कहाँ का है, वरना तो पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये नंबर के अकॉर्डिंग हम उस जगह को जान सकते हैं कि किसके बारे में ये है, ठीक है। Sheet number corresponds to a specific geographical area. अब जैसे ये शीट नंबर हमारे सामने है तो ये कहाँ का शीट नंबर है, ये राजस्थान और गुजरात के कुछ डिस्ट्रिक्ट जैसे कि कांथा, सिरोही, बनास, ठीक है, इन डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट के बारे में है, ठीक है। अब इसी में आपको एक चीज़ और देखनी है कि इसी में आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ ये भी दिया हुआ है किस ईस्टिंग से किस, मतलब इस, इसकी ईस्टिंग क्या है और इसकी नॉर्दिंग क्या है।
ईस्टिंग की बात करें तो ये यहाँ पर है 91 टू जीरो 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 क्यों है? क्योंकि 100 जो है वो 3 डिजिट हो जाएगा। हम लोगों ने पहले बात की है कि वो कितना रहेगा, 2 डिजिट में ही रहेगा, ठीक है। अब इसकी हम आते हैं किस पे, नॉर्दिंग पे आते हैं जो कि 77 टू 91 है, ठीक है। तो 91 टू 00 ईस्टिंग है एंड नॉर्दिंग है इसकी 77 टू 88। तो कोई भी टो-, कोई भी Topographical Map जो है जब हम उसको रीड करेंगे सबसे पहले ये चीज़ें हम ध्यान में रखेंगे। चलिए बात करते हैं स्केल। स्केल जो कि बॉटम में होती है, ठीक है, जैसे यहाँ पर आपको शो हो रही है R F one is to fifty thousand, ठीक है। अब क्या है कि ये जो स्केल होती है ये डिफरेंट मैप में डिफरेंट होती है, जैसे कहीं पर आर एफ 125 भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, स्केल यहाँ पर हम लोगों ने ये भी पहले बात की थी इसके लिए कि ये क्या है, ये 2 सेंटीमीटर है ना, 2 सेंटीमीटर के ये हमारे ग्रिड्स जो हैं वो बने हैं, यानी कि यहाँ का जो 2 सेंटीमीटर है, ठीक है, यहाँ का 2 सेंटीमीटर जो है हमारे जो पेपर पे है, एक्चुअल जो ग्राउंड है वहाँ पर वन सेंटीमी-, 1 किलोमीटर है। यहाँ पर ये चीज़ भी शो हो रही है, इस स्केल के छोटे से पोर्शन में हमको ये शो किया हुआ है 2 सेंटीमीटर टू 1 किलोमीटर, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं हम लोग ग्रिड की। ग्रिड जो है रेड लाइन से यहाँ ग्रिड बना हुआ है, जो कि नॉर्दिंग और ईस्टिंग लाइन जो है ये एक दूसरे को काटती हैं या एक दूसरे को क्रॉस करती हैं और इस तरीके से यहाँ पर क्या है ग्रिड बनते हैं मैप में, ठीक है, जो कि किसी प्लेस को लोकेट करते हैं, जैसा कि हम लोगों ने 4 फिगर रेफरेंस और 6 फिगर रेफरेंस में इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा, ठीक है। डायरेक्शन ऑन मैप जो कि टॉप पर होता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर ईस्टिंग एंड नॉर्दिंग जो है ये बाकायदा हमारा दिया हुआ है कि ईस्टिंग हमारी कहाँ से कहाँ तक है और नॉर्दिंग जो है वो कहाँ से कहाँ तक है। चलिए बात करते हैं easting and northing. Easting and northing detail में हम लोगों ने पहले समझ लिया है, बस एक झलक उसकी यहाँ पर हम लोग देखेंगे, ठीक है। ईस्टिंग जो वर्टिकल है, नॉर्दिंग जो हॉरिजॉन्टल है, स्टार्ट होती है कहाँ से, आपके वेस्ट से ईस्ट की तरफ चलती है, है ना। ईस्टिंग वेस्ट से ईस्ट की तरफ चलेगी, नॉर्दिंग जो है नॉर्थ की तरफ आगे बढ़ रही है, ईस्टिंग ईस्ट की तरफ आगे बढ़ रही है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने समझ ली थी। ईस्टिंग और वेस्ट नॉर्दिंग जो है वो क्या करती है, एक ग्रिड स्क्वायर बनाती हैं, ठीक है, एक दूसरे को क्रॉस करती है और इस तरीके से ग्रिड स्क्वायर बनाती है। जो ये ग्रिड स्क्वायर बनता है, इस यहाँ पर हम देखें तो 2 सेंटीमीटर को ये रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। यहाँ पर 2 सेंटीमीटर जो कि यहाँ का 2 सेंटीमीटर है और एक्चुअल ग्राउंड, ग्राउंड पे ये क्या है, ये 1 किलोमीटर को शो करता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा 4 फिगर एंड 6 फिगर जो है इसको भी हम लोगों ने देख लिया था। 4 फिगर और 6 फिगर जो है उससे हम किसी भी प्लेस का, किसी भी कह सकते हैं पॉइंट का एक्यूरेट क्या पोजीशन है वो हम लोग समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर बोल दिया चेखलो बोल दिया। अब ये चेखलो का पॉइंट ये है, इसको हम क्या है 4 फिगर के द्वारा समझ सकते हैं कि ये किस जगह पर पड़ रहा है। जैसे कि हम लोगों ने बोल देखा चेखलो 92 से ये है 91, तो इसका 4 फिगर हो गया 92 एंड 91, ठीक है। अब ये हमें समझ में आ गया, ये जो स्क्वायर पड़ रहा है यहाँ पर है चेखलो। अब चेखलो के लिए अगर कह दिया गया कि 6 मतलब एग्जैक्ट हमें बताना है तो उसके लिए 6 फिगर रेफरेंस जो है वो हमारी हेल्प करेगा कि उसको फिर हम स्केल से भी देखेंगे। फिर उसके बाद 6 फिगर जो है मान लीजिए यहाँ पर 3 आया, यहाँ पर 7 आया, जो भी है, ठीक है। तो, अ, स्केल से जब हम लोग देखेंगे उसके अकॉर्डिंग उसको हम लोग डिवाइड करेंगे, जो भी आएगा उसको हमेशा टू से डिवाइड किया जाएगा, है ना। तो उसके बाद ये हमारा मान लीजिए आ गया, तो एग्जैक्ट इसकी पोजीशन जो है वो हमें पता चल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर region between specific easting and northing values, ठीक है, इनके द्वारा हम लोग स्पेसिफिक रीजन जो है उसके बारे में जान सकते हैं। Four figure, six figure, figure ये हम लोगों ने समझ लिया। ये क्या है, टू टू सेंटीमीटर जो है उसको, उससे हम लोग ने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है वन किलोमीटर को, ठीक है। अब इसका एरिया जो है वो हम देखेंगे तो two into two equal to four centimetre, ठीक है। लेकिन एक्चुअल लैंड पर अगर हम लोग देखेंगे तो क्या आएगा, ये कि हम लोगों ने कहा, क्या कहा है, one kilometre and one kilometre, one into one equal to, sorry, one into one equal to one kilometre ही ये रहेगा, ठीक है। तो ये वन किलोमीटर इसका एरिया आएगा। अब ये जो स्केल है ये क्या है, ये चेंज भी हो सकती है, ठीक है। आरएफ जो है वो यहाँ पर दिया होता है, स्केल जो है वो भी आपके बॉटम में दी हुई होती है। आरएफ जो है one is to fifty thousand, ठीक है। Four figure, six figure. Legend and keys की अगर हम लोग बात करें, लीजेंड एंड की जो है वो हमको हेल्प करते हैं चीज़ों को समझने के लिए। अब क्या है कि हमारे सामने ये सारी चीज़ें अगर बनी हुई हैं, पी ओ लिखा है, हमें नहीं पता है कि ये पोस्ट ऑफिस है, ठीक है, रेड बॉक्सेस बने हैं, हमें नहीं पता है ये रेड बॉक्सेस क्या है, तो नहीं जान सकेंगे, ठीक है। इसके लिए ज़रूरी है conventional sign, symbol and colours जो हैं उसके बारे में हमें पता हो। जैसे कि ये ग्रीन जो है वो शो कर रहा है कि ये क्या है, ये फॉरेस्ट एरिया है, वाइट बैरन लैंड है, येलो जो कलर है वो हमको शो कर रहा है कि ये एग्रीकल्चर लैंड है। तो ये कैसे हम समझेंगे, जब हमको इसके बारे में पता होगा। तो इनको समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि हमको कन्वेंशनल साइन सिंबल ये चीज़ें जो है वो पता हो। इसके अलावा कुछ कीज़ जो होती हैं वो अलग से भी दी हुई होती हैं, उस, उस इंडि, जो इंडिकेट किया हुआ था उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसको समझ सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कि एक Toposheet हमारे सामने है, उस पर कॉन्टूर लाइंस जो है वो हम कैसे देखेंगे, स्पॉट हाइट जो है वो कैसे पहचानेंगे, या फिर ट्रायंगुलेटेड स्टेशन जो है उसको हम कैसे समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग कॉन्टूर लाइन। कॉन्टूर लाइन यहाँ पर देखा जाए तो 20 20 एम, ठीक है, 20 मीटर के अंतर पर यहाँ पर खींची गई है, ठीक है। तो देखा जाए तो 20 मीटर जो है वो स्टैंडर्ड लिया जाता है डिस्टेंस इसका, दो वर्टिकल जो कॉन्टूर है, ठीक है, उसके लिए दो वर्टिकल कॉन्टूर जो है उसके लगातार, ठीक है, उसके बीच का जो इंटरवल है, ठीक है, उसको हम कैसे लेते हैं, ऐसे हम, हम लोगों ने देखा था ना, एक ये हो गया, अगला इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे क्या, 20 मीटर का अंतर जो है वो लिया जाता है। यहाँ पर हमारे इस मैप में यही शो हो रहा है, बट ये क्या है, हाइट के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। इतनी सारी कॉन्टूर लाइन हम लोगों ने अभी बनाई तो हर जगह 20 मीटर वो नहीं था, है ना, तो वो हाइट के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है, जिसे हम क्या करते हैं, वी आई के नाम से भी इसको जानते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पॉट हाइट। स्पॉट हाइट मतलब क्या है, स्पॉट हाइट जो सी लेवल हमारा है उससे ऊंचाई, ठीक है, जिस भी जगह के लिए हम Toposheet जो है उसको देख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो सी लेवल से उसकी जो हाइट है उसको हम देखते हैं स्पॉट हाइट। स्पॉट हाइट को शो कैसे करते हैं, एक डॉट के, ब्लैक डॉट जो है उसके द्वारा इसको शो किया जाता है, ठीक है। आपके में जो रेफरेंस दिया है स्पॉट हाइट के लिए उसको हम देख लेते हैं, वो आपको दिया हुआ है 92 84, ठीक है। ये देखिए उसमें 522 पॉइंट दिया है कि पॉइंट से उसको शो किया जाता है डॉट से, जो कि 522 है। यहाँ पर 522 आपको शो हो रहा है, जिसके लिए सिक्स फिगर रेफरेंस भी दिया है 92 एंड 84। हम लोगों ने भी बात की थी जो स्टार्टिंग का होता है उसी लाइन को हम लोग लेते हैं, है ना, और उस तरीके से स्केल रखकर हम उसको निकालते हैं, ठीक है। तो उसमें बाकायदा यहाँ पर दिया हुआ है आपका 92 एंड 78 करके कुछ दिया हुआ है, फिर इधर 84, फिर उसके बाद 78 में से कुछ दिया है, ठीक है। कैसे निकालते हैं सिक्स फिगर, उसको हम लोगों ने सीखा था, स्केल रखते हैं उससे निकालते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर ग्रिड जो है वो भी बना सकते हैं कि 2 सेंटीमीटर हमारा ये है, 2 सेंटीमीटर हमारा ये है, इसको हम क्या करेंगे 10 पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, यानी टू एम टू एम के अंतर पर करके यहाँ पर ग्रिड बना देंगे और उसके अकॉर्डिंग उसको हम लोग क्या करते हैं काउंट कर लेते हैं, ठीक है। तो सिक्स फिगर रेफरेंस जो है वो आपका आ जाएगा, ग्रिड वाला भी और स्केल वाला भी, दोनों तरह से। अब हम बात करते हैं स्पॉट हाइट, जो कि हमने अभी बात ही की कि यहाँ पर एक्चुअल एलिवेशन जो है कहाँ से सी लेवल, लेवल जो है उससे देखा जाता है, ठीक है, उसकी ऊंचाई को, जो कि यहाँ पर इस एक डॉट के द्वारा शो किया गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ट्रायंगुलेटेड स्टेशन। ये भी क्या है, किसी क्षेत्र की जो सबसे ज़्यादा ऊंचाई है उसको ये शो करता है, ठीक है। इसको हम क्या कर, कहते हैं ट्रायंगुलेटेड स्टेशन। इसको शो कैसे करते, करते हैं, इसको शो करते हैं हम लोग एक ट्रायंगल के द्वारा, ठीक है। Triangulated station indicate height on the map, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा मैं हाइट है उसको शो करता है कहाँ पर, हमारे मैप पर। भाई हम लोग मैप पर ही देख रहे हैं, ठीक है। Located at the highest point within the area, ठीक है। एरिया के हाईएस्ट पॉइंट पर ये लोकेटेड होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्टेशन कहते हैं। इसको शो कैसे करते हैं, एक ट्रायंगल के द्वारा। रेफरेंस आपके में दिया हुआ है, देखें आप देखेंगे यहाँ पर 217, ठीक है, और एक ट्रायंगल जो है वो बन रखा है, ठीक है। रेफरेंस यहाँ पर जो दिया गया है किसका दिया गया है, 93 और 79 का दिया है, सिक्स फिगर रेफरेंस है, एक बार उसको आप चेक भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर रेफरेंस जो है वो दिया हुआ है और इसके द्वारा ये हाइट जो है वो शो की जाती है, R F one is to fifty thousand. अब बात करते हैं कॉन्टूर इंडेक्स, ठीक है। तो कॉन्टूर इंडेक्स की अगर हम लोग बात करें क्या है, इसके पहले में हम लोगों ने इसके बारे में भी जिक्र किया। अब जब हम एक Toposheet देखते हैं, यहाँ पर क्या है, कॉन्टूर लाइंस बनी है, बट बीच-बीच में हमको कुछ लाइंस जो है वो डार्क सी दिख रही हैं, बाकी जो है वो लाइट है। ऐसा क्यों है? तो ऐसा इसलिए है कि हम अच्छे से चीज़ों को पहचान सकें, ठीक है, जो उनके बीच का गैप होगा। किसी चीज़ को ना अगर हम लोग थोड़ा सा जो है डार्क कर देते हैं, ठीक है, थोड़ा वो ज़्यादा हमको शो होती है तो चीज़ें समझ में अच्छे से आती है। तो उसी तरीके से यहाँ पर किया जाता है। हर पांचवी कॉन्टूर जो होती है, हर पांचवी, यहाँ देखिए 400 आपके में रेफरेंस दिया है इसी का 97 एंड 82 वाला जो ग्रिड है, ठीक है, जो फोर फिगर रेफरेंस है यहाँ का दिया हुआ है कि यहाँ पर देखिए जो 400 वाला है इसको क्या किया गया है, डार्क किया गया है। हर पांचवी जो कॉन्टूर होती है उसको डार्क शो किया जाता है, ठीक है। तो every fifth contour line emphasize bolder than others, ठीक है, serving at the contour index, ठीक है, it aids is easily identify contour lines, ठीक है। तो इसके द्वारा हम लोग कंटूर लाइंस जो है उसको ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखिए बहुत सारी कंटूर लाइंस बनी है, अब कौन सी जो है किस नंबर को शो कर रही है पता नहीं चलेगा। अब हर पांचवी जो है वो डार्क रहेगी तो हम उसको अच्छे से समझ सकेंगे कि अच्छा ये इस नंबर वाली होगी, ठीक है। अब बात करते हैं लेटर डी ई पी। अब लेटर डी ई पी जो है ये आप देखेंगे आपके इस जो आपका Toposheet है इसमें कई जगह आपको मिल जाएगा। ये देखिए जगह जगह पर डी ई पी जो है वो शो हो रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर जो आपका कौन सा है 94 एंड 79 इसका रेफरेंस दिया हुआ है, तो डीईपी यहाँ पर शो है। जहाँ पर भी डीईपी लेटर जो है ये शो हो रखा है, इसको क्या है, इसको घेरा हुआ है, ठीक है, इसको एक सर्कल करके उसमें लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो एरिया है अपने आसपास के एरिया से वो क्या है, नीचा है, ठीक है, उससे लोअर एरिया है। चलिए हम लोग बात करते हैं रिवर्स की। जैसे रिवर्स देखें तो यहाँ पर क्या है, एक बनास रिवर जो है वो यहाँ से आ रही है, ठीक है। ये क्या है, मेन रिवर है बनास, जिसमें कि ये बलराम रिवर जो है वो क्या हो रही है, बलराम नदी, ये क्या हो रही है, इसमें आ, वो क्या है, इसकी ट्रिब्यूटरी है। ये मेन रिवर आपको दिख रही है चौड़ी सी, और इसके साथ ही इसकी ट्रिब्यूटरी है जो कि इसमें आकर मिल रही है, ठीक है। ये यहाँ पर शो किया है। ड्राई एंड वेट स्ट्रीम, इसके बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जहाँ पर क्या है पानी होता है, ठीक है, तो ड्राई जो है और वेट स्ट्रीम है दोनों को हम लोग अलग अलग तरह से शो करते हैं। ड्राई को ब्लैक से एंड जो वेट है उसको हम कैसे शो करते हैं, ब्लू से, ठीक है। तो ये देखिए ये आपकी जो है ये वेट है तो इसको क्या किया गया है, ब्लू से शो किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है several type of contour features, ठीक है। कंटूर फीचर्स हम देखेंगे तो बहुत तरह के होते हैं, बहुत तरह के होते हैं। हम लोग उन सब के बारे में अभी हम लोगों ने देखा कंटूर फीचर्स जो होते हैं बहुत तरह के होते हैं, जैसे हम लोग सैडल वगैरह सब कुछ देखे थे, है ना। उसी तरह आ जाते हैं यहाँ पर भी जो रेफरेंस दिया है उसको ले लेते हैं। ग्रिड स्क्वायर 9185, ठीक है, ग्रिड स्क्वायर 91, ठीक है, और 85। अच्छे से इसको अगर सीख लिया तो आराम से देखा जा सकता है। 91, 85, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक स्टीप स्लोप है। स्टीप स्लोप कैसे, यहाँ दिख रहा है कि ये बिल्कुल पास पास लाइंस जो हैं वो बनी हैं, ठीक है, जो कंटूर लाइंस जो हैं वो क्या है, पास पास बनी हुई है। तो ये क्या है, स्टीप स्लोप को शो कर रहा है। जहां पर ये दूर दूर होंगी वो जेंटल स्लोप जो है उसके उसको शो करेगा, ठीक है। 97, 85, ठीक है, 97, 85 आ गए हम लोग, 97 है एंड 85 आते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपको शो हो रहा है, इसके बारे में हम लोगों ने देखा था, सैडल या पास जो है उसको शो कर रहा है। फिर 99, 77, 99 एंड 77, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको शो कर रहा है एक वाटर शेड, ये देखिए अब ये बना हुआ है, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोगों ने डिटेल में देख ली है।
Three dominant colour, three dominant colour जो है वो हमको यहाँ पर शो होते हैं, ग्रीन, व्हाइट, येलो, ठीक है। तो ग्रीन जो है वो शो कर रहा है कि भाई यहाँ पर फॉरेस्ट है, वहीं बीच में यहाँ पर पूरा जो फॉरेस्ट है ये दिख रहा है यहाँ, लेकिन यहाँ पर बीच में, ठीक है, रेफरेंस भी इसका दिया हुआ है कि hill with spot height 52, hill with spot height 52 ये लिखा हुआ है, ठीक है। स्पॉट हाइट अभी हम लोगों ने यहाँ देखा था ना फाइव फाइव ट्वेंटी टू, सॉरी 52 नहीं 522, ठीक है। तो इसको 92 84, ठीक है, रेफरेंस इसी का दिया है, 92 84 में हम लोग चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये पोर्शन जो है वो वाइट है, इसका मतलब क्या है कि ये पूरा फॉरेस्ट था, बट ये जो पोर्शन है इसको क्या कर दिया गया है, काट दिया गया। यहाँ पर पैच है वाइट का, पूरे ग्रीन में वाइट का पैच है जो कि शो कर रहा है कि यहाँ पर फॉरेस्ट रहा होगा पहले, जिसको कि काट दिया गया है। चलिए हम लोग बात करते हैं मैन मेड ऑब्जेक्ट की, ठीक है। तो मैन मेड ऑब्जेक्ट जो कि मनुष्य के द्वारा बनाया हुआ है, जैसे कि हम लोगों ने बात किया था कि जो भी चीज़ें हैं, घर हो गए, रोड हो गए, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो सेटलमेंट्स हो गए, रोड्स हो गए, कार ट्रैक हो गए, टेम्पल हो गए, छतरीज हो गए, ये सारी चीज़ें जो है वो मैन मेड होती हैं, जो कि हमको इसमें शो भी हुई रहती हैं। अब इसके लिए ज़रूरी है कि इनका जो इंडिकेशन है, यानी कि इनका जो कन्वेंशनल साइन है, उसका जानना हमारे लिए ज़रूरी है। उसके द्वारा हम इन चीज़ों को यहाँ पर पहचान सकते हैं। सेटलमेंट की बात अगर हम लोग करें तो सेटलमेंट जो है वो कैसे होते हैं, इन डिफरेंट पैटर्न्स, ठीक है, अलग अलग, ये अलग अलग लिखा हुआ है, ठीक है। Settlement comes in different patterns, ठीक है। तो सेटलमेंट जो है डिफरेंट पैटर्न्स में होते हैं, ये इसके बारे में भी हम लोगों ने देखा था कैसा। फर्स्ट था न्यूक्लिएटेड, स्कैटर्ड एंड लीनियर, इसको भी डिटेल में हमने समझा था। न्यूक्लिएटेड जो बहुत घना है, ठीक है। फिर है लीनियर जो सड़क के किनारे हुए है, रोड के किनारे है, ठीक है। फिर उसके बाद स्कैटर्ड जो कि बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ है, दूर दूर है, ठीक है। तो यहाँ पर रेफरेंस दिया है ग्रिड स्क्वायर 95 80, ठीक है। तो 95 एंड 80 पे हम लोग आते हैं। यहाँ पर देखिए ये सेटलमेंट आपको शो हो रहा है, देखिए बिल्कुल पास पास है, ठीक है, जो कि शो कर रहा है किसको, न्यूक्लिएटेड या कॉम्पैक्ट, ठीक है, सेटलमेंट को। फिर ग्रिड स्क्वायर 98 86, ठीक है, 98 एंड 86, 98 86, यहाँ पर हम आते हैं, कौन सा है, 98 है, 86 है। ये यहाँ पर देखिए दूर दूर पर ये बना है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है। ये क्या शो, शो कर रहा है, ये शो कर रहा है स्कैटर्ड सेटलमेंट को, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट की बात करें तो सभी जगह हमको क्या है, रेड लाइंस जो है वो दिख रही हैं, जिस जो कि शो कर रही हैं कि भाई हाँ ये जो है कनेक्टेड है, रोड वगैरह जो है वो यहाँ पर है, ठीक है। तो सभी सेटलमेंट जो है कनेक्टेड बाय कार ट्रैक, ठीक है, तो कार ट्रैक द्वारा कनेक्टेड है, कहीं कहीं पर हमको पैक ट्रैक जो है वो भी दिखता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी डिटेल जब हम समझेंगे तो उसके बाद कोई भी जो Toposheet है उसको हम लोग आराम से पढ़ भी सकते हैं या एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई डाउट्स आपके हैं तो उसको हमारे आस्क क्वेश्चन सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर एट LearnoHub. LearnoHub free है पर बेस्ट है।